नमस्कार और आप देख रहें एतिहासिक नगरों की श्रेणी में हिसार सहर साही दुरुग फिरोजा का कहते जिसे हिसार कल्धत था मरूस्तल आज हर्याना का शेका जे हां हम बात करें हिसार नगर की जो इस बात पर गल्व करता है कि प्राचेन काल से ही सोर्य राष्ट प्रेम बलिदान और देश पर मर मिटने के उच्च परमप्राय यहां से रही है खाजान की शेत्र से लेकर के आज प्राकरम और सोर्य के अने की दिमान स्थाप बिद करने वाला शहर है हिसार आपको बता दे कि फिरोज शाह तुगलक ने सन तेरा सो चोपन में हिसार नगर की स्थापना की थी उसने इस नए नगर में हिसार ए फिरोजा के महलों, मस्जिदों और बगीचों तथा नहरों और अन्य इमारतों से सजाया था हिसार एक फार्शी शब्द है, इसका अर्थ होता है किला या फिर घेरा सन तेरा सो चोपन में दिल्ली से सुल्तान फिरोज शाह ने यहाँ पर किले का निर्मान कारिया सुरू करवाया उसका नाम हिसार ए फिरोजा रखा गया, यानि फिरोजा का हिसार अब समय के थपेड़ और यात्रा में केवल हिसार शब्द रहे गया हिसार का नाम आज देज के परमुक सहरों में सुमार किया चाता है यह भारत के राश्ट्य राश्मार नमबर 9 पर दिल्ली से 164 किलोमेटर की तूरी पर है हिसार जिले में अग्रोहार राखी कड़ी, बनावली, कुनाल और विंडराना जो की अब फत्यवाद में है इन स्थानों की खुदाई के दोरान पहली बार मानव सब्धता के अर्सेश मिली जिनके अध्यन से हडपा संस्क्रिलतीर से लेकर के कई प्राचिंग काल के इतिहास के बारे में यहां से जयनकारी मिली हिसार किले में स्थापित समराट असोग के सासनकाल के समय में स्तंब 234 एडी जो कि वास्तों में अग्रोहा से लाकत यहाँ स्थाफित किया गया था हिसारी फिरोजा की निव जिस से पहले यहाँ पर दो गाओं, बड़ा लारस और छोटा लारस को बारस करते थे बड़े लारस में 50 खरक चारा गाँ होती थी और छोटे लारस में 40 इसी कारण बड़े लारस की नस्दीक का शेत्रफल फिरोज साह को फसंद आया, जहां उसने किले का निर्मान अपने देख रेक में करवाया, इसके निर्मान में 2-3 साल लगे थे, इस शेत्र में सेरों, चितों एवं दूसरे जंगली पस्वों की भरमार हुआ करती थी, इतना फिरोज साह तुगलक को हिसार से इतना लगाव था कि वह इसे इसलामिक धार्मिक शहर बनाना चाहता था, सुल्तान एक बहुत अच्छा वास्तुकार भी था, हिसार किले का निर्मान वास्तों में सुल्तान फिरोज साह तुगलक ने अपनी देख रेक में करवाया था, किल जिसके पानी का प्रयोग करने के बाद यह पानी किले की बाहरी दिवारों में चला जाता था। किले के अंदर फिरोज सा ने एक मस्जित का निर्बान भी करवाया था। जिसे लाटे मस्जित के नाम से जाना जाता है। वही मस्जित के साथ दिवान आम है। इसी परीशित में हमाम यानी सरोवर भी बनाए गए यहाँ पर प्रशित गूजरी महल जी किले की बीचों बीच है सेवा के लिए किले में मोर्चा और इमार देवनी हुई है इस्टी इंडिया कंपनी ने सन 1809 में यहाँ पर केटल फार्म की स्थापना की थी जिसकी ख्याती परदेश भर में राष्ट्य नहीं बलकि अंतराष्ट्य अस्ताथ पर भी माली जाती है जो आगे चल कर पूरे विश्व में विख्यात हुआ यहाँ पर स्थापित पसुपारन की विधिवत संस्थानों के कारण नगर आज भी विश्व भर में पसुधन के सबसे बड़े केंद्र के रूप में माना जाता है 1857 की प्रथम स्वतंतरता संग्राम में हिसार हाशी निवाश्यों में विशेश कर ग्रामिनों का योगदान भी वीव समझने रहा है हिसार भारत का एक पहला ऐसा नगर है जहाँ पर देश भक्तों ने दिन तहाडे भरी कचहरी में यहां के डिप्टी कलेक्टर बेडरन बर्न को कोर्ट रूम में गोली मार कर हात्या के साथ जन क्रांती का बिगुल बजातिया था जिसके पश्चाथ समस्त जन मानेस में ब्रिटिस आसन के विरुद एक मोर्चा खोल दिया था यहां की ग्रामिणों ने अपने प्रम प्रागत हधियारों जेली, बर्सी, भाला, तलवार और कोलाहडी तथा गंधाशी आदी छोटे छोटे हधियारों से ब्रिटिस सनकों के विरुद एक लडाई छड़ी थी और यही कारण रहा था कि इन्हें अंग्रेजों की यात्नाओं और बरबर्दा का शिकार भी होना पड़ा उन्निस अगस्ट 1857 के दिन हिसार किले में नगोरी गेट जिसके लडाई में यहां पर मंगाली, रोहनात, मुठी मंगल खान, जमालपूर, हाजपूर, बल्याली, भातला, इत्यादी गाउन में सेंकडो देशपक शहीद हो गए थे, जिसके बाद 260 वीर घायल भी हुए, यह एक बेमिशाल शहदत थी, और जो बच गए थे उन्हें गाउन के वरिक्षों पर हांसी पर लटका दिया गया था, सेंकडो लोगों ने काले पानी की सजा दे करक अंडवानने को बार भी भीजा गया था, यहां तक कि आसी की एक सड़क शहीदों के खून से लाल हो गई थी, आज भी उसे लाल सड़क के नाम से जाना जाता है, इतना ही नहीं अंग्रेजी सेना ने तोपो के साथ बुठी मंगल खावे गाउं रोहनाद पर हमला कर दिया तोपे लागागा कर गाउं को उड़ा दिया था, जिसमें सेंक्डोकरां तेकाली किरामें भी शहिद हुए, पुठी मंगल खावे के मुख्या मंगल खावे को फासी दे दी गए, जिसके बाद अंग्रेजों की बरवर्ता यहीं खत नहीं हुई, उन्होंने रोहनाद, मंग जमालपूर, आजमपूर, पुठी मंगल खावे के गाउं को निलाम कर दिया, इन गाउं में किसानों से उन्हीं की जमीन चीन कर मालिकाना हक से बेधखल कर दिया गया, रोहनाद गाउं के क्रान्तिकारी, स्वामी, बिरिडदास, बेरागी को तोप के मुँ पर बांद करके उड़ा दिया गया था, इसी गाउं के एक जाट, रूपा खाती और अन्य लोगों को भी हासी सडक में लिटा करके गिरिड़ी फिरवादी गई थी, राष्ट पिता महत्मा गांधी द्वारा चलाए गए परतेक आंदल में यहां के लोगों ने बढ़ चाड़ कर भाग लि ने सन 1886 से 1852 में तक हिसार को अपनी कर्म भूमी बनाया, सरतंतरता संग्राम के दोरान देश की महान विभूतियां जैसे नेताजी सुभाश्यंद्र बोश्ट पंडित जमाहरलाल नहेरू, पंडित मदन महनमालुय जथा सिरिमती सरोजना नाइडू ने भी इस एथहासिक नगर में आकरके अपनी जन सभाओं को संबोधित किया। निशन्दे हैं यहां के लोग आज भी राष्टिय रक्षा और सुरक्षा में निमित नकेवल कटिबंध हैं बलकि वचन बद्दतास के साथ शक्रिय भूमी का निभा रहे हैं। यहां के अनेक जावाजों ने रिमाओं की सुरक्षा के लिए सरवचम पर लिदान भी दिये। स्वतंतरता संग्राम के इधिहास में हिसार वाइश्यों की समर्थन और त्याग को कभी नहीं भुलाया चाशकता। स्वतंतरता प्राप्ति के बाद इस नगर में स्थापित हर्यानात क्रेशविश्य विष अच्छा है आज के दिन यह नगर उत्तर भारत के पर्मुक नगरों में से एक माना जाता है इसे मैगनेट सिटी के नाम से भी जाना जाने लगा है वर्तमान में हिसार नगर ओधोकिक शेत्र में उत्तरी भारत के स्टीम सिटी के नाम से भी विक्यात है यहाँ पर हर्याना संस वायू सुष्ट है यहां का तापमान गर्मियों में 48 तिक्वी संचेस तक पहुंचाता है एक बार फिप से हम इस इतिहासिक नगर के बारे में कहेंगे शाही दुर्ग फुरोज का जिसे कहते हिसार है कल तक जो था मरुस्थल आज हर्याना का शेंगा है अब देखें हमारी ए कास्की बोल इतिहास का चरोका एक बखिए टीए कर दो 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 कर दो